जय हिंद फ्रेंड्स, Defence Commando चैनल में आपका स्वागत है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बिहार पुलिस विज्ञापन संख्या दो अब्लिक दो हज़ार उन्नीस, जिसकी कुल पदों की संख्या ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी है और उसका जो आपको लिखित एग्जाम हो चुका है बट उसका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट अभी नहीं हुआ है, उसके लिए मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं। उसमें खास करके मैं गर्ल्स के लिए वीडियो बना रहा हूं। जो भी गर्ल्स माने कि जो भी गर्ल्स या आपको जो पीटी क्वालिफाई किए हैं, जो आपको रिटर्न एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, उससे रिलेटेड मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं। जितने भी गर्ल्स का आपको रिटर्न एग्जाम में मतलब मेरिट आया है, जितने भी क्वालिफाई किए हैं, उनके लिए एक खास वीडियो है जो तो आप इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो बहुत ही मज़ेदार है। आपको मैं वीडियो में सारी जानकारी दूंगा कि गर्ल्स क्या प्रेगनेंसी के दौरान या प्रेग्नेंट है तो वह क्या दौड़ लगा सकती है, नहीं लगा सकती है, गर्ल्स की प्रक्रियाएं क्या है, मैं सारी जानकारी इसमें देना चाहता हूं। और मैंने जो पहले वीडियो आपको अपलोड किया था अपने चैनल पे, जो मैं आपको मतलब टाइमिंग के अनुसार दौड़ लगाने की बात बोली थी, जो फिजिकल कटअप से रिलेटेड थी, मैंने इसलिए दिया था कि उसको टाइमिंग के अनुसार दौड़िए ताकि आपका दौड़ में दौड़ में जो है इम्प्रूवमेंट आए और आपको कटअप से कोई टेंशन ना रहे। कटअप के लेकर के आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं कि सर कटअप से रिलेटेड वीडियो बनाइए, तो अगर मैं वीडियो कटअप वाला प्रोवाइड कर देता हूं चैनल पे, तो जितने भी कैंडिडेट का मार्क्स अगर उस कटअप के अनुसार आ रहे हैं तो वो अपना हार्ड वर्क करना छोड़ देते हैं, क्योंकि वो अपने आप को समझने लगेंगे, क्योंकि मुझ पर जो है बहुत ऐसे कैंडिडेट है जो बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं। तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना रहा हूं। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें। मैं जब आपका समय पड़ेगा, जिस तरह से आवश्यकता पड़ेगी, मैं कटअप वाला वीडियो अपने चैनल पे आपको छोड़ दूंगा, बता दूंगा कि आपको मतलब इतने कटअप्स है, बट आपको जो भी तैयारी कर रहे हैं समय बहुत ज़्यादा है, उसके अनुसार आप अपना प्रिपरेशन करें, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको बताया, उस वो आपको दौड़ में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए वीडियो है। आप एक एक सेकेंड का मतलब महत्व दे करके दौड़े, फिर आपका दौड़ बहुत बेटर हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा। जो मैंने बताया था कि उसी तरह से मैं भी अपना प्रिपरेशन किया था और जो मैं बताया कि मैं भी जॉब कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर किया था। और आज जो इस वीडियो में बताऊंगा वो गर्ल्स के लिए खास करके वीडियो है कि क्या जो गर्ल्स प्रेग्नेंट हो जाएगी पीईटी के दौरान, जो पीईटी जब आएगी उस समय तक जो मैरिड गर्ल्स है अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती है तो उनको क्या दौड़ने के लिए बिहार पुलिस में मौका दिया जाता है, तो मैं सारी जानकारी इसमें दूंगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो मैं सबसे पहले आपको जानकारी देना चाहता हूं कि जो गर्ल्स के लिए जानकारी देना चाहता हूं कि जितने भी गर्ल्स हैं उनको जो आपको दौड़ होगी, जो मैरिड कैंडिडेट है उनको जो है आपको यूरिन टेस्ट किया जाता है, मतलब आपका प्रेगनेंसी जांच किया जाता है। प्रेगनेंसी अगर जितने भी मतलब गर्ल्स कैंडिडेट अगर प्रेग्नेंट है उनको दौड़ने का कोई मौका नहीं दिया जाता, उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाती है। आप बिहार पुलिस में दौड़ने का मौका हाथ से गंवा देते हैं। तो इस तरह अपना हर चीज़ का ख्याल रख करके आप अपने दौड़ के जो तैयारी कर रहे हैं तो आप अपना प्रिपरेशन करें। मैं अपने कमेंट में देखा तो मैं वीडियो कॉल्स आया था तो मैं आपको ये वीडियो बना दिया हूं ताकि आपको जितने भी मतलब मैरिड कैंडिडेट है वो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आप प्रेग्नेंट होते हैं तो आपको बिहार पुलिस में दौड़ने का कोई मौका नहीं दिया जाएगा। अब हर कैंडिडेट के जो है जितने भी महिला कैंडिडेट है उनको जो है पहले आपका प्रेगनेंसी जांच किया जाता है, इस पर्पज से जांच किया जाता है कि आप प्रेग्नेंट है या नहीं, इसलिए आपका मेडिकल टेस्ट पहले किया जाता है सिर्फ प्रेगनेंसी का, ठीक है। और इस तरह से जांच करने के बाद ही आपको बिहार पुलिस में दौड़ने का मौका दिया जाता है। जेंट्स कैंडिडेट का ऐसा कोई मेडिकल नहीं होता है, कोई जेंट्स कैंडिडेट का कोई मेडिकल नहीं होता है, उनको डायरेक्ट उनको दौड़ने के लिए ही ऑथोराइज मिल जाती है। तो इस तरह से आप जितने भी महिला कैंडिडेट है उन लोगों के लिए मैं एक खास करके वीडियो बनाया हूँ। अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स है, खास करके जो भी कैंडिडेट है वो बोलते हैं कि भैया मुझे कटअप के वीडियो बनाए, तो मैंने पहले ही बताया कि कटअप का वीडियो इसी वजह से मैं आपको प्रोवाइड नहीं करता हूँ कि जो भी कैंडिडेट मुझ पर विश्वास करते हैं उस विश्वास के अनुसार उसका जगह अगर मतलब उस कटअप के रेंज में उसका मार्क्स आ रहा है तो आगे जो हार्ड वर्क वो कर रहे हैं, आगे की जो तैयारी कर रहे हैं उसको करना छोड़ दे। इस वजह से मैं सोच करके वीडियो प्रोवाइड नहीं करता हूं। तो आप लोग के लिए मतलब बहुत ही खेद है कि आप लोग इतना मुझसे उम्मीद रखते हैं, मैं वीडियो नहीं देता हूं, तो इसलिए आप लोग से सॉरी चाहता हूं। लेकिन आप लोग के लिए भलाई के लिए मैं ऐसा सोचता हूं। ऐसा आप लोग किसी के मतलब कटअप से जा करके आप जो वीडियो देख करके अगर सेफ जोन आप मान करके अगर तैयारी करना छोड़ देते हैं या कम वर्क करने लगते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बुरा टाइम आ जाएगा। तो आप उस पर विश्वास ना करें, आप जितना हो सके, ऐसा नहीं है कि आप S C, S T, O B C, general में भी आते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए। आपका एक ही मतलब उद्देश्य होना चाहिए कि मतलब आपको 100 नंबर है तो मैं 100 का ही तैयारी करूंगा, ये नहीं ये नहीं कि मैं 75 का तैयारी करूंगा या 80 का तैयारी करूंगा। आपको बस मेरे भाई यही सोच रखना है कि मुझे 100 मार्क्स मिले हैं और 100 में 100 का तैयारी करना, चाहे मुझसे जितना हो अंदर का ताकत हो पूरी ताकत लगाएंगे, वो मुझसे जितना होगा उतना करेंगे, होगा जरूर होगा। जब हम हार्ड वर्क करेंगे तो मेरा रिजल्ट भी मतलब उसी टाइप से आएगा जिस टाइप से हम मेहनत करेंगे। अगर बहुत ऐसे कैंडिडेट है जो बोलते हैं कि भैया इतना ज़्यादा कटअप कैसे जा सकता है, तो मैं एक और आपको मैं खास जानकारी देना चाहता हूँ कि मतलब मेरे साथ दो ऐसे कैंडिडेट थे जो मैं भी उसी ग्राउंड में दौड़ता था, वो भी दौड़ता था, दोनों का मतलब दौड़ सेम था, लेकिन कुछ कारणवश उसका मतलब कुछ प्रॉब्लम्स थी जो फिजिकल में उसके, उसके कारणवश उसका मेरिट नहीं है और मेरा आया था। तो इस तरह से मैं आपको बताना चाहता हूं, तो उनसे मैं मिल करके आपको पूरी जानकारी दूंगा कि वो कितने गोला फेंके थे कि उनका मेरिट दौड़ तो दोनों का सेम था और हाई जंप कितने लगाए थे। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा। अगर आप लोग को ज़्यादा मतलब उम्मीद है कि हाँ मैं आपका लाइव आऊँ आपके साथ, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, तो मैं आपके साथ लाइव जुड़ूंगा और जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी एक तरह मैं एक फैमिली की तरह हम सब लोग मिल करके उसमें सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो इस प्रकार और भी नोटिफिकेशन और वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहे। जय हिंद, जय भारत।